जैन चौकी छेतर में एक साथ साल की मासूम बच्ची के साथ एक किसोर द्वारा दुराचार करने का मामला सामने आया है इड़ता के पिताने पड़ोस के रहने वाले एक युवक के खलाब तहरीर दे कर कारवाही की मांगी है मामला वरंदावन खुदवाली के जैन चौकी छेतर के एक गाउं का है जहां के रहने वाले एक व्यक्ति ने जैन चौकी में तहरीर दी कि उनकी साथ साल की बेटी गुरुवार की शाम को घर पर खेल रही थी तबी पड़ोस का करीब 16 साल का किसोर उसे बहला फुसला कर अपने इस साथ ले गया और घर के समीब एक प्लोट में उसके साथ हैवानियत की इस घटना को पीड़ित बच्ची की चचेरी बहनने भी देखा लेकिन वो डर की वज़े से किसी को बता न सकी शुकरवार को उसी बच्ची ने आँखों देखी घटना परजनों को बताई तो परजन सकते में आगे आरोप है कि जब पीड़िता के परजन आरोपी परजनों से शिकायत करने पहुँचे तो उनके साथ गाली गलोच करते हुए उनके साथ जाती सूचक सब्दों का प्रियोग किया इसके बाद मामला जैंच चौकी तक जा पहुचा जहां काफी देर तक पीड़ित परवार पर समझोते का दबाब बनाया गया घटना की जानकारी होने पर कोतवाली प्रभारी अजैक वसल पीड़ता और उसके परवार को कोतवाली लियाए जहां घटना के बारे में पीड़ता के चाचा ने घटना के बारे में जानकारी दी वहीं कोतवाली प्रभारी अजय कोसल ने बताया कि परजनों की ओर चे तहरीर दी जा रही है तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर कारवाही की जाएगी दूसरे भाई की जो एक और बेटी थी उसने यह सारी चीजे देखी तो उसने घर पर बताया पापा हमको अकेला मच छोड़ा करो और ऐसे-से उसके साथ गलत काम किया है तो हम जो उस बेटी को पूछा हमने तो वेटक क्या वारदात है क्या हुआ तेरे साथ तब उसने यह सा दम से सब सौक में पढ़ गए कि यह क्या हुआ तब उसके बच्ची राजु नाम का लड़का उसके घर पर हमारी मम्मी गई और छोटे भाई की जो भाइफ की वह भी गई तो वहां उनसे सिकायत की गई आपके बच्चा ने ऐसे ऐसे अरकत की है तो वह उल्टा हमारी मम्म तो साथ से यही प्रातना है कि इसके साथ करवाई की जाए आगे से किसी और की बेटी से या उसे कोई हाथसा ना हो या गलत काम ना करें तो बस यहीं चाहते हैं